आप सभी दर्शकों का स्वागत है इस नई वीडियो पर, जहां पर हम सीखते भी हैं और पैसा भी कमाते हैं। आइए चलकर जानें Tata Group की ये कौन सी कंपनी है जो उसके लिए Cash Cow की तरह से काम कर रही है और आने वाले समय में भी इसको बहुत अच्छे से प्रॉफिट देगी, साथ साथ में इसका काफी अच्छे से ध्यान रखेगी इसकी सारी फंडिंग जरूरत को Tata Group की। One of the biggest company in Tata Group जो कंसिस्टेंटली डिविडेंड दे रही है और 70% डिविडेंड कंपनी का Tata Group का इस कंपनी से आता है। हम बात कर रहे हैं Tata Consultancy Services TCS की, जो कि एक बहुत ही अच्छी कंपनी मानी जाएगी आईटी के वर्ल्ड में, जिसने बिजनेस 4.0 को अपना बिजनेस मंत्रा बनाकर लोगों को फायदा कराने की कोशिश की है। पर्पस ड्रिवन रेजिलियंस, अडेप्टेबिलिटी, जो भी जैसा एनवायरनमेंट हो उसके बेसिस पर अपने आप को अडेप्ट करते हैं और फिर अपने कस्टमर्स को हेल्प करने की पूरी तरह से कोशिश करते हैं। ये इनका मंत्रा है। आगे आने वाले समय में इससे काफी अच्छा फायदा मिलेगा इस कंपनी को, क्योंकि व्यू बहुत सही है इस कंपनी के। कस्टमर एक बार इसके साथ लग जाता है तो लगा रहता है, फिर आगे प्रोजेक्ट सारे के सारे प्रोजेक्ट उसी को मिलते हैं। अब इनकी अगर स्पेशलिटी की बात की जाए तो इनके पास आराम से कम से कम इतने सारे पेटेंट हैं जितने कि एक इनोवेटिव कंपनी के पास नहीं होते हैं। तो अपना इनोवेशन भी करते हैं, अपने खुद के पेटेंट भी बनाते हैं और उन पेटेंट को कस्टमर के साथ में इंप्लीमेंट भी कराते हैं। तो ये बहुत अच्छा व्यू है इनके साथ में। जब कोई नया कस्टमर आता है तो उसको सारा बिजनेस मॉडल समझाते हैं, दूसरे सेम ग्रुप के कंपनीज को बताते हैं कि हाँ आपके कॉम्पिटिटर्स हैं वो भी हमारे पास हैं, तो हम आपको रेजिलियंस दिखाएंगे। जैसे फार्मा सेक्टर में इनके पास ज्यादातर कंपनी यूएस की फार्मा सेक्टर में इनके पास काम करती है। और digital banking one of the core area for TCS, जिसके चलते हुए इन्होंने काफी अच्छा आगे अपना नाम कमाया है। तो इस बार से देखा जाए तो ओवरऑल कंपनी बहुत ही ग्रोथ प्रॉफिटेबल है, आने वाले समय के लिए काफी अच्छा व्यू बना के रखेगी। अगर इसका थोड़ा सा लॉन्ग टर्म का व्यू देखें, अभी यहाँ पर जब से कोविड का इसने नीचे शुरू किया है, तो आईटी सेक्टर एक ऐसा सेक्टर है जिसने अपने कोविड के हाई को फार्मा के साथ में तोड़ दिया है बहुत जल्दी से। तो फार्मा ने सबसे पहले तोड़ा और फिर आईटी कंपनीज ने तोड़ा है। अब देखिए यहाँ पर जो इसका पहला पिछला हाई था वो अब उसके आसपास ही आ रहा है, दो बाईस सौ चौंतीस के आसपास अभी बंद हुआ है और यहाँ पर ये इतने ही लेवल पर बंद है। इसका जो हाई बना था वो करीब करीब 2350 के आसपास का हाई बना था यहाँ पर। तो ये काफी अच्छा व्यू बना रहा है। अभी पिछले तीन चार दिनों से यहाँ पे, पिछले तीन चार हफ्तों से यहाँ पे कंसोलिडेशन चल रहा है, जो कि आने वाले समय में हो सकता है एक आगे आने वाले टाइम के लिए बहुत अच्छा ब्रेकआउट देगा यहाँ से आगे। अगर इसको हम पैटर्न के हिसाब से देखा जाए तो इसने अपवर्ड चैनल को कंटिन्यू किया हुआ है अपना, जब से इसने शुरू किया है ये काम करना, और तब से अब तक इसका चैनल एज इट इज चल रहा है। तो ये बहुत ही अच्छा व्यू है इस स्टॉक का आगे आने वाले समय के लिए कि ऐसा कंपनी आपके पोर्टफोलियो में जरूर होना चाहिए जो आप अपने नेक्स्ट जनरेशन को गिफ्ट कर सकें as a next best part. तो खाना सब खाते हैं, आगे समय पर अगर आप गिफ्ट रखेंगे इस तरह से तो वो खत्म हो जाएगा, पर ये इस तरह के स्टॉक को अगर गिफ्ट देंगे तो आगे जनरेशन के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो आपको अगर आगे फ्यूचर के लिए कोई गिफ्ट रखना है तो ये स्टॉक बहुत ही अच्छा है आपके आगे वाले जनरेशन के लिए। अब अगर हम कुछ टेक्निकल स्टडीज इसमें ऐड करके देखें तो आपको उसको बताएंगे कि आगे आने वाले समय में कहाँ पे आपको इसको हो सकता है अच्छा बाइंग मिल सकता है। तो सुपर ट्रेंड से आपको एक क्लियर इंडिकेशन मिल जाता है कि अभी बाइंग चल रही है कि सेलिंग चल रही है। सुपर ट्रेंड के बेसिस पर इसमें बाय कंटिन्यू है और जिसका लेवल है सपोर्ट का इक्कीस twenty two thousand one hundred forty six के आसपास का इसका सपोर्ट लेवल बना हुआ है अभी। तो देखिए जब से इसने कोविड का लो से क्रॉस करके एक बार अप जर्नी शुरू की है, यहाँ से करीब करीब 1930 के आसपास से ये अब तक कंटिन्यूसली ऊपर सर्किट में चल रहा है। तो बहुत अच्छा व्यू है TCS का इस स्टॉक के रेफरेंस में। अब अगर फ्राइडे को क्लोजिंग का देखा जाए तो 2238 पर क्लोज हुआ है और करीब करीब इसका जो वॉल्यूम है 229 लाख शेयर्स ट्रेड हुए हैं। तो इतने बड़े स्टॉक के 29 लाख शेयर ट्रेड होना काफी बड़ी बात होती है। डिलीवरी वॉल्यूम देखा जाए तो करीब करीब 35-36% के आसपास डिलीवरी है, स्ट्रॉन्ग डिलीवरी है इसमें। इनकी कुछ सिक्योर चीजें हैं जो आपको काफी अच्छे से समझनी पड़ेंगी अगर आपको इसका बिजनेस मॉडल समझना है। तो TCS आयन एक इनकी इन हाउस ऑनलाइन एम्प्लॉयमेंट की स्कीम थी जिसके थ्रू ये लोग अपने एसोसिएट्स को ट्रेन करते थे ऑनलाइन कोर्सेज में। अब उसके चलते हुए वो तो कैसे उसको बिजनेस में मॉडल करें, तो उन्होंने उसके चलते हुए यूनिवर्सिटी के साथ टाई अप किया, स्कूल के साथ टाई अप किया और इसको प्लेटफॉर्म को उनके लिए अनेबल कर दिया है। तो अपने एम्प्लॉय का तो फायदा कर ही रहे हैं, अब उससे कंपनी के लिए कैश भी जनरेट कर रहे हैं। तो देखिए कितनी अच्छी इनोवेशन है इनके पास में इस सबको करने के लिए। तो ये बहुत अच्छा व्यू बना के रखते हैं अपने आने वाले समय के लिए कि पहले अपने एम्प्लॉयज को ग्रेजुएट कराओ, उसके बाद में दूसरे जो लोग होंगे वो आपके साथ में आए ही जाएंगे आराम से। तो अगर हम इसका दूसरा व्यू देखें स्टॉक का, अगर दूसरा पैरामीटर ऐड किया जाए इसमें यहाँ पर, तो एक और स्टडी हम लगा के दिखाएंगे आपको जो आपको बता सकती है कि शॉर्ट टर्म में आगे आने वाले समय में कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है कि आगे चलेगा ऊपर। तो बुलिंजर बैंड एक बहुत ही अच्छा बैंड है जिसकी तरह से अगर नैरो बैंड हो जाता है तो आगे आने वाले समय में उसका फिर एक साइड में डायरेक्शन तय है, या तो ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। तो अब देखिए जब ये ऊपर जा रहा था तो बैंड एक्सपेंड हो गया था, यहाँ देखिए सत्तर परसेंट के आसपास बैंड आ गया है। अब वो बैंड कम हो गया है, तो अब ये या तो ऊपर जाने के लिए तैयारी कर रहा है या नीचे जाने के लिए। बैंड यहाँ पे तीन चार दिनों से नैरो हो गया है, तो या तो नीचे की तरफ को ब्रेकडाउन होगा या फिर ऊपर की तरफ को ब्रेकडाउन होगा स्टॉक का। जैसे भी होगा वो आगे आने वाले समय में पता लगेगा। कल का स्पेशली क्योंकि दिन में आ, रुपी का जो है काफी स्ट्रेंथ पड़ी थी, तो आईटी सेक्टर पे उसका नेगेटिव इंपैक्ट पड़ता है, ये बात आपको समझनी है। तो कल का जो रिव्यू है वो थोड़ा सा न्यू नेगेटिव इसलिए है क्योंकि कल पैसा, India का रुपी काफी स्ट्रांग था डॉलर के अगेंस्ट में। अब अगर निफ्टी की बात की जाए और बैंक निफ्टी की बात की जाए तो कल निफ्टी ने शायद इतना ज्यादा अच्छा रिटर्न नहीं दिया इंट्राडे में, पर बैंक निफ्टी ने क्लियरली एक बहुत ही पॉजिटिव इंट्राडे रिटर्न दिया है। देखिए यहाँ से गया और कंसिस्टेंटली वो ऊपर चलता चला गया, जो कि बहुत अच्छा साइन है इस स्टॉक के आगे आने वाले टाइम के लिए। हम एक्टिवली निफ्टी और बैंक निफ्टी में ट्रेड करते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो कांटेक्ट कर सकते हैं Bhavnadeep number seven at the rate Gmail dot com. ये पेड सर्विस है, इस पेड सर्विस के charges eight thousand rupees per month है। अगर आपको चाहिए तो आप हमें बता सकते हैं। अब अगर हम यहाँ पे एक और ऐड करें, यहाँ पर आरएसआई एक पैरामीटर होता है जिसके थ्रू आप पता लगा सकते हैं कि आगे आने वाले समय में इस स्टॉक का डाइवर्जेंस कैसा रहेगा, आगे ऊपर जा सकता है कि नीचे जा सकता है। तो अभी आरएसआई का लेवल 4950 के आसपास है, जो कि एक न्यूट्रल लेवल माना जाता है, ना ऊपर ना ज्यादा नीचे जाने का बात है इसमें। और ये देखिए हमेशा रिस्पेक्ट भी करता है, जब भी इसका लेवल 80 के आसपास जाता है तो वहां से वो नीचे थोड़ा सा रिट्रेस करता है, और जब भी इसका लेवल अगर नीचे लो 20-30 के आसपास जाएगा तो वहां से वो बाउंस बैक भी करता है। तो देखिए यहाँ पे 22 के आसपास आया था मार्च के लो में, इसके बाद से यहाँ से इसने बहुत अच्छा बाउंस बैक किया स्टॉक ने। तो ये आरएसआई एक अच्छा पैरामीटर है जो कि आप लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म दोनों के रेफरेंस में इसको यूज कर सकते हैं अपने अपने टाइम के स्टडी करने के लिए। अब अगर हम और बात करें स्टॉक की तो वैल्यूएशन की देखी जाए तो स्ट्रॉन्ग मार्केट कैपिटलाइजेशन है, करीब करीब 839,000 करोड़ की मार्केट कैपिटलाइजेशन है। डिविडेंड देते हैं 7,800% का और यील्ड रहती है 3.49%। यील्ड की दृष्टि से भी बहुत अच्छा स्टॉक है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगेगा तो प्लीज एक बार लाइक बटन जरूर दबाइएगा। अब हम इसकी बात करेंगे इसके कोविड का इंपैक्ट क्या है। Please consult financial adviser before investing and trading. तो कोविड का इंपैक्ट एक्चुअली इसके ऊपर बहुत अच्छा है। जैसे कोविड का आया है सिचुएशन, उसके हिसाब से इसने अपने आप को, कंपनी को ढाला है। पहले ज्यादातर सब India में लोग बाग ऑफिस से काम करते थे, अभी उन्होंने सबको अपने घर पे या तो लैपटॉप दे दिया है या फिर उनका डेस्कटॉप को शिफ्ट करा दिया है वहां पे उनके घर पे, ताकि सब लोगों की एम्प्लॉय की कनेक्टिविटी हो जाए और कस्टमर का बिलिंग चलता रहे, कस्टमर का प्रोजेक्ट भी बंद नहीं होगा। TCS का एक्सपेंस भी कम हो गया है, करीब करीब 20% के आसपास उनका ऑपरेटिंग एक्सपेंस कम हुआ है इस स्कीम के चलते हुए। और इसके बाद में अगर देखेंगे तो उनको प्रॉफिटेबिलिटी भी बहुत ज्यादा होगी, क्योंकि उनके लोग बाग बेंच पे सबसे कम रहते हैं। अगर आप और सारी मार्केट लीडर्स की बात करें इस सेगमेंट में, इन्फोसिस, विप्रो, एचसीएल, उनके कंपेरिजन में TCS के बेंच पे एम्प्लॉय बहुत कम है। तो उसकी वजह से जो लोग भी हैं सारे के सारे बिलेबल हैं, घर से काम कर रहे हैं, ना किसी को ट्रांसपोर्ट कराना है, क्योंकि अगर नाइट शिफ्ट होगी तो ट्रांसपोर्ट कराना पड़ेगा, फूड देना पड़ेगा, साथ में कोई प्रेजेंटेशन नहीं हो रहा है, कोई क्लाइंट विजिट नहीं हो रही है, तो इस सब के चलते हुए इनके एक्सपेंसेस बहुत ही कम हो गए हैं इस साल के लिए। तो ये कंपनी के लिए बहुत अच्छी खबर है, सारी आईटी कंपनीज के लिए और पर्टिकुलरली TCS, क्योंकि उनकी बेंच स्ट्रेंथ हमेशा कम रहती है, जिसकी वजह से सारे एम्प्लॉय बिलेबल हैं इनके। आगे आने वाले समय में ये लोग और भी इनोवेटिव करके अपना जो सिक्योर मॉडल जिसके थ्रू उन्होंने घर से काम कराया है वो आगे फर्दर कंटिन्यू करने की कोशिश करेंगे, ताकि ऑफिस स्पेस की जो उनकी दिक्कत है उसको भी थोड़ा सा कंट्रोल हो जाए। तो ये अच्छा खबर है TCS के लिए ओवरऑल देखा जाए तो। अब अगर सेल्स की बात करें जून की, जून की सेल्स ऑलमोस्ट सेम है जैसी मार्च की सेल थी 39,000 करोड़ की पहले थी मार्च में, 38,000 की यहाँ पर है, और प्रॉफिटेबिलिटी करीब करीब 7,000 करोड़ की है कंपेयर टू 8,000 करोड़ पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में। तो ये अच्छा इंडिकेटर है TCS के रेफरेंस में। TCS के जो हेड सीईओ एमडी सीईओ दोनों हैं, ये राजेश गोपीनाथन जी हैं और इनके जो आइडियाज हैं उनकी वजह से आज कंपनी काफी ऊपर काम कर रही है। एन चंद्रा जब छोड़ के चले गए थे कंपनी को TATA Group के लिए, तो इन्होंने इसकी कमान संभाली थी और यहाँ से इसको काफी अच्छे तरीके से ऊपर लेके गए हैं कंपनी को अपने रेफरेंस में। अब हम जरा एक और स्टडी को देखेंगे टेक्निकल्स में, ताकि पता लगे आपको कि आने वाले टाइम के लिए आप क्या कर सकते हैं इस स्टॉक में। एक इंडिकेटर होता है हाई लो बैंड, जिसके थ्रू आप आने वाले समय का टाइम बता सकते हैं कि कितने टाइम तक ये कहां पर रहेगा इस रेंज में। तो अभी देखिए, अभी ये लो हाई लो बैंड जब नीचे गिर रहा था तो कम हुआ था, पर अभी ये काफी बढ़ गया है। तो इसका मतलब ये लग रहा है कि थोड़ा सा हो सकता है यहाँ पे नम रुक रहे और ये जब तक कम ना हो तब तक अभी इसमें खरीदने की जरूरत नहीं है आपको। तो अगर आप आईटी इंडस्ट्री में स्टॉक इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो करंट मार्केट लेवल में मत खरीदिएगा, ये हमारी सलाह रहेगी। हम आपको बताएंगे कहाँ पे खरीदना है, पर ये इंडिकेटर आपको इंडिकेट कर सकता है कि क्या ये सही टाइम है खरीदने का कि नहीं। उसके बेसिस पर अभी थोड़ा सा रुकना बेटर रहेगा स्टॉक में। हम बताएंगे कब खरीदना है, कितने लेवल पर खरीदना है, ताकि आप अपने चार्ट पर बना करके रखें इसको। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। यहाँ पर हमने एजुकेशन वीडियो के साथ में लेटेस्ट टेक्निकल एनालिसिस और उसके साथ में आपको various types of trading skills बताई हैं, इंक्लूडिंग ऑप्शन ट्रेडिंग, और हमने एक एजुकेशन वीडियो भी डाला है जिसके रेफरेंस में आपको बताया seven mistakes to avoid in market, both English and Hindi, जिसमें आप कंफर्टेबल हैं वो आप देख सकते हैं अकॉर्डिंगली। तो अब अगर हम इसका कल का चार्ट देखें, जो कि कल मार्केट आपको पता है हमारा रुपी बहुत स्ट्रांग था कल सुबह से ही, तो उसके चलते हुए ये स्टॉक भी थोड़ा प्रेशर में रहेगा, क्योंकि जैसे जैसे मार्केट का रुपया ऊपर जाता है आईटी स्टॉक्स थोड़े नीचे आते हैं। तो देखिए नीचे रहा यहाँ तक और बंद होते होते दिन के लो लेवल पर बंद हुआ है, खुला ऊपर पर बंद होते होते दिन के लो लेवल पर बंद हुआ है। अब हम बात करेंगे इसकी आपको किस लेवल पर खरीदना है। करंट मार्केट लेवल पर मत खरीदिएगा दोस्तों, जैसा हमने बताया है आपको हमेशा तीन लेवल पर अपने बाई परचेज रखनी है इसकी, और हमेशा आप ध्यान रखिएगा कि ये क्वांटिटी जो आप बाय करेंगे इक्वल अमाउंट तीनों पे रखिएगा, ताकि अगर बाई चांस आपका प्राइस किसी वजह से नी जर्क रिएक्शन की वजह से नीचे आता है तो आपके पास एफर्ट रहेगा, आपके पास कॉस्ट रहेगी उसको यूटिलाइज करने के लिए। तो जो पहला लेवल हम आपको खरीदने के लिए बता रहे हैं वो है 2170। सो 2170 के आसपास का लेवल है जो पे आपको पहला खरीदना है यहाँ पर। इससे पहले मत खरीदिएगा, 2170 का एक लेवल रहेगा जो आपको सबसे पहली क्वांटिटी यहाँ पर मिलेगी खरीदने के लिए। अभी हो सकता है मार्केट लेवल एक हफ्ते के अंदर इस लेवल पर आ जाए, तो आप उस हिसाब से अपना प्लान करके रखिएगा कि 2170 जो पहला लेवल है ये अभी lit as per the current chart, current structure ये अभी है। जैसा भी होगा हम आपको आगे चेंज होगा तो हम आपको बता देंगे, चैनल पर बने रहिएगा। 2170 के आसपास पहला क्वांटिटी आप खरीद सकते हैं। जो दूसरा क्वांटिटी आपको खरीदने के लिए मिलेगा वो है 2115 के आसपास। जी हाँ, 2115 के आसपास। और लास्ट क्वांटिटी हो सकता है आपको मिले, हो सकता है ना मिले, पर जो लास्ट क्वांटिटी आपके पास कॉस्ट बचा के रखनी चाहिए आपको वो है 2020 के आसपास। तो ये तीन लेवल पर हम आपकी सलाह दे रहे हैं आपको खरीदने के लिए। यहाँ पर आप अपना बाय ऑर्डर डाल सकते हैं जब आपका इस लेवल पर आए, अपने चार्ट पर मार्क करके रखिएगा। और इसका लॉन्ग टर्म का चार्ट, अगर आप लॉन्ग टर्म का एक्सपेक्टेशन रख रहे हैं इस कंपनी से तो बहुत अच्छी बात है। इसको हम लोग तीन साल के लिए रिकमेंड कर रहे हैं और प्राइस जो रहेगा करीब करीब 4500 के आसपास, इसका 4500 के आसपास प्राइस है तीन साल की ड्यूरेशन में। अब अगर प्रमोटर स्टेक देखें तो 72% है प्रमोटर की होल्डिंग और इसमें से अदर्स के पास और हम जैसे लगे के पास केवल तीन परसेंट की होल्डिंग है। प्लीज बड़ा शेयर है मैं समझता हूं, पर आपको एटलीस्ट कुछ पोर्टफोलियो में होना चाहिए। टारगेट हमने बता दिया इसका लॉन्ग टर्म के लिए। दोस्तों अपना समय देने के लिए धन्यवाद। मैं आशा करता हूं आप सीख रहे हैं और आपको अगर कोई भी क्वेश्चन होगा जो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं, हम लोग आपके साथ में रहेंगे, आपको हेल्प करने के लिए तैयार है हर टाइम पे।